Hello guys, this is Priyansh Gautam here. तो यार आज से MATHS की सीरीज़ हम स्टार्ट कर रहे हैं और Relation Function के मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज देने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें एक्सप्लेन भी करूँगा, मेथड आपको समझाऊंगा। तो दो क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा, एक Relation का और एक Function का, जिससे आपको फील आ जाए क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं और मेथड आपको अच्छे से यहाँ पे क्लियरली समझाऊंगा। और यहाँ पे मैंने कुछ टिप्स लिखाऊंगी किस तरीके से समझना है, कैसे हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो शॉर्ट वीडियो होगा जिसमें हम सब कुछ जल्दी जल्दी सब खत्म करेंगे और जिनकी तैयारी हो चुकी है उनके लिए मैं पीडीएफ प्रोवाइड करा रहा हूँ। और टोटल फाइव टू टेन क्वेश्चन होंगे या एट क्वेश्चन होंगे जो कि इंपॉर्टेंट है Relation और Functions के। उसके बाद हम एक एक करके सारे चैप्टर को टच करेंगे, तो उससे भी आप डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकते हो, तो आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो पहले आप अपने एनसीईआरटी अच्छे से सॉल्व कर लो, उसके बाद फिर इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। और आपको अगर इनके सॉल्यूशन चाहिए हैं पीडीएफ्स के तो आप previous year question में सर्च कर लेना, आपको उसके सॉल्यूशंस मिल जाएंगे। तो यार अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं Relations के बारे में, और थोड़ा मैं आपको ब्रीफ इंट्रोडक्शन देता हूँ Relation के में हमको कैसे आगे बढ़ना चाहिए। सबसे पहले यार आपको गिवन लिखना चाहिए, कोई भी क्वेश्चन है सबसे पहले उसमें आप गिवन लिखो। दूसरी बात आती है ए बी सी के, कई बार लोगों को ए बी सी में डाउट होते हैं किसको हम ए बोलते हैं। पहली चीज़ तो Relation का मतलब होता है किसी भी चीज़ का कनेक्शन होना, किसी के चीज, किसी भी दो क्वांटिटी या किसी भी दो ऑब्जेक्ट के बीच में जब लिंक होते हैं उसको हम कहते हैं Relation। जब कोई कनेक्शन होता है, लिंक होता है किसी भी दो ऑब्जेक्ट का या किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का, उसको हम कहते हैं क्या, Relation, है ना। उस Relation को हम शो कैसे करते हैं, सेट के थ्रू शो करते हैं। सेट मतलब क्या, ऐसा सेट जिसमें बहुत सारे नंबर्स हो, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तो ये क्या होता है, सेट होता है, जिसको हम Relation को हम डिफाइन कैसे करते हैं, सेट से डिफाइन करते हैं, राइट। तो यहाँ पे कुछ नंबर्स होते हैं वन टू थ्री, तो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन में ए और बी का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे ए कॉमा बी यहाँ पे लिखा हुआ है और B is equal to A plus one. तो क्वेश्चन में क्या दिया रहेगा, ए और बी गिवन रहेगा जो कि आर को बिलोंग करेगा। आर मतलब क्या, Relation। आर को हम शो कैसे करते हैं, Relation को हम शो कैसे करते हैं, आर से शो करते हैं, है ना। तो उसमें जो ए बी सी का मतलब होता है, ए की, ए का मतलब वन, बी का मतलब टू और सी का मतलब थ्री। ए की, ए को हम इक्वल रखते हैं वन, ए और बी को इक्वल रखते हैं टू और सी को इक्वल रखते हैं थ्री। जिससे क्या होता है, हम कंडीशन में जैसे जैसे हम वैल्यू रखते आते हैं तो हमारा जैसे आंसर आता है तो हमें पता चल जाता है कि वो Relation रिफ्लेक्सिव है या नहीं है, है ना। तो सबसे पहली चीज़ हम गिवन लिखेंगे। दूसरा मैंने आपको बताया ए बी सी में कंफ्यूज नहीं होना आप, ए को वन बोलते हैं, बी को टू, सी को थ्री, है ना, उसमें वैल्यू फिर रिप्लेस करते हैं। थर्ड मैंने आपको बताया रूल ये कहता है कि अगर Relation ए कॉमा, मान लो कोई भी Relation है जो कि एक सेट में डिफाइन है और मेरे पास मान लो ए कॉमा बी है, नंबर है वन टू कोई भी है, वो किसको बिलोंग कर रहा है, आर को बिलोंग कर रहा है, तो हम उसको कब बोलेंगे कि रिफ्लेक्सिव है। तो रिफ्लेक्सिव Relation कब होता है, जब ए कॉमा ए आर को बिलोंग कर जाए, मतलब ए कॉमा ए आर को बिलोंग करना चाहिए, Relation को बिलोंग करना चाहिए, तब जब कंडीशन सेटिस्फाई हो जाए। कंडीशन मतलब क्या कि जब उसमें कोई भी कंडीशन रहेगी जिसमें आपको वैल्यू पुट करनी पड़ेगी ए और बी की, और अगर वो सिचुएशन में और सेटिस्फाई कर जाता है, मतलब इक्वल वैल्यूज आती हैं, तब हम कह सकते हैं कि वो रिफ्लेक्सिव Relation है। मैं आपको भी सॉल्व करके भी बताऊंगा, तो बट फिलहाल अभी हम कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं, है ना। Reflexive A comma A belongs to R, जो देख रहा है ना कॉपी पेन साथ में प्लीज़ जरूर रख लेना। तो यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें नोट करने के लिए बोलूँगा तो आप पॉज करके नोट करते आना, राइट। तो ए कॉमा ए यहाँ पे क्या कर, क्या, क्या होता है, बिलोंग करता है आर को, है ना। कंडीशन मैंने यहाँ पे लिखा नहीं क्योंकि जगह कम पड़ गई थी, तो बस अभी हम मैं सब आपको समझा दूंगा, बट अभी फिलहाल हम इतना समझ लेते हैं कि रिफ्लेक्सिव मतलब क्या कि A comma B, A comma A belong करता है आर को, बस, है ना।
और रिफ्लेक्स रिफ्लेक्सिव ये हो गया सिमेट्रिक Relation किसको Relation हम किसको कहते हैं? B comma A belongs to R मतलब सबसे पहले हमने क्या किया? रिफ्लेक्सिव में A comma A belongs to R करा दिया। मतलब हमारे पास स्टार्टिंग में क्या था? A comma B belongs to R था। क्वेश्चन में गिवन रहेगा ए कॉमा बी है आर की वैल्यू अब इसमें आप इसमें रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक निकाल के बताओ। तो रिफ्लेक्सिव में हम क्या करेंगे? ए और कॉमा ए लिख देंगे। बी की जगह पे हम ए रिप्लेस कर देंगे, है ना? बी के आगे आएगा क्या? ए आ जाएगा। इसको बोलते हैं क्या? रिफ्लेक्सिव Relation और उसकी कंडीशन मैं भी आपको बताऊँगा। दूसरा मैंने आपको बताया सिमेट्रिक Relation क्या होता है। यदि ए कॉमा बी आर को बिलोंग कर रहा है, जैसे for example A comma B belongs to R तो सिमेट्रिक का मतलब क्या होता है? B comma A belongs to R मतलब क्या होता है? इंटरचेंज है ना? बदल जाती है वैल्यू है ना? बी का बी यहाँ आ जाएगा ए यहाँ आ जाएगा, है ना? ए कॉमा बी क्या हो रहा है? आर को बिलोंग कर रहा है। सिमेट्रिक का रूल क्या कहता है? बी कॉमा ए आर को बिलोंग करना चाहिए। तो वो क्या होगा? सिमेट्रिक होगा तब जब उसकी कंडीशन सेटिस्फाई होगी। कंडीशन पे अभी हम आते हैं, है ना? तो ये था सिमेट्रिक का। रिफ्लेक्सिव आपको समझ में आया? ए कॉमा बी अगर आर को बिलोंग कर रहे हैं तो रिफ्लेक्सिव में आप क्या लिखोगे? A comma A belongs to R और मैंने आपको बताया सिमेट्रिक के लिए क्या, अगर कोई relation A comma B R को बिलोंग कर रहे हैं तो सिमेट्रिक हम उसको कब बोलेंगे? जब बी कॉमा ए आर को बिलोंग करेगा, है ना? और उसकी कंडीशन मैं अभी आपको बताऊँगा। और उसके बाद हम बात करते हैं थर्ड Relation की, वो है ट्रांजिटिव Relation. ट्रांजिटिव Relation मतलब कि अगर A comma B, A B C, मैंने आपको बोला ए को वन एज्यूम कर लो, बी को टू, सी को थ्री, है ना? तो ए कॉमा बी बिलोंग करेगा आर को, और इसका इसका रूल ये कहता है ए कॉमा बी अगर बिलोंग करेगा आर को और बी कॉमा सी अगर बिलोंग करेगा आर को, तो then A comma C R को बिलोंग करना चाहिए। ए कॉमा बी आर को बिलोंग कर रहा है और बी कॉमा सी अगर आर को बिलोंग कर रहे हैं तो ए कॉमा सी भी आर को बिलोंग करना चाहिए। ये ट्रांजिटिव रूल, ट्रांजिटिव Relation का रूल होता है। तो ये तीन रूल मैंने आपको रिकैप करा दिए। अब आप चाहो तो उसको पॉज करके नोट कर सकते हो। और अभी हम ये क्वेश्चन एक टच कर रहे हैं Relation का, जो कि आपको समझने में बहुत हेल्प करेगा। एक क्वेश्चन हम लेंगे, आपको मेथड अच्छे से समझ में आएगा, और जो आपको पीडीएफ में दे रहा हूँ उनकी आप प्रैक्टिस कर सकते हो सेम मेथड से। अभी हम क्वेश्चन पढ़ते हैं। A is equal to bracket है, है ना, कर्ली ब्रैकेट वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, कुछ नंबर से मैंने आपको पता है सेट Relation को हम सेट शो कैसे करते हैं सेट से, और सेट ही हमारे पास यहाँ पे one two three four five six. अब हमको यहाँ पे चेक करना क्या है, check whether the relation is reflexive, symmetric and transitive. तो हमको ये प्रूव चेक करके बताना है कि ये जो हमारे पास Relation है, है ना, आर को डिफाइन किया गया है, R is defined by R is equal to bracket के अंदर A comma B such that B is equal to A plus one. अब ये हमने, मैंने आपको बताया था A comma B belongs to R, आपको मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन में गिवन रहेगा A comma B belongs to R या R is equal to bracket के अंदर ए कॉमा बी, है ना। जैसे हमको यहाँ पे है ए, मिला हुआ है R is equal to bracket के अंदर A comma B such that, है ना, दो डॉट का मतलब होता है such that B is equal to A plus one, है ना, B is equal to A plus one, right. तो बी को हम लेते हैं टू और ए को हम लेते हैं वन, वैल्यू आप याद रखना। तो अब उसमें हमको प्रूव क्या करना है, चेक करके बताना है कि रिफ्लेक्सिव है, कि सिमेट्रिक है, ट्रांजिटिव है या नहीं है, ये हमको चेक करके बताना है। रूल का हमको ध्यान रखना है। और फिलहाल अभी हमने, मैंने आपको बताया गिवन आपको पहले लिखना है। गिवन मान लो सॉल्यूशन में गिवन हम पहले लिख देंगे R is equal to A comma B such that B is equal to A plus one, तो हमने गिवन लिख दिया। अब हमको क्या करना है, आपको वैल्यू याद रखना है, ए को वन लेना है, बी को टू, सी को थ्री, और जहाँ पे कंडीशन में हमको वैल्यू रखनी पड़ेगी तो उसका आंसर हमको पता चल जाएगा कि रिफ्लेक्सिव है या नहीं है। सबसे पहली चीज़ हम, मैंने आपको बोला कि A comma F A comma B belongs to R, तो यहाँ पे हम लिखेंगे फॉर रिफ्लेक्सिव के लिए और रिफ्लेक्सिव हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे if A comma B belongs to R, है ना, क्या है, ए कॉमा बी बिलोंग करेंगे हम आर को, और यहाँ पे आप लिख सकते हो for all A comma B belongs to A, है ना, for all A comma B belongs to A. A B का मतलब क्या है, नंबर की बात हो रही है, ए का वन, ए को वन बोलेंगे, बी को टू बोलेंगे, बिलोंग्स टू ए, ए का मतलब सेट ए, सेट ए में क्या है वन टू है, तो वही हमने यहाँ पे लिखा हुआ है A comma B belongs to A. हमने यहाँ पे लिख दिया A, A comma B belongs to R such that A comma B belongs to A, है ना। बट यहाँ पे कंडीशन क्या है, कंडीशन ये है कि इफ, कंडीशन ये है कि such that B is equal to A plus one होना चाहिए। इसको भी हम हटाते हैं थोड़ी देर के लिए। पहली चीज़ आएगी यहाँ पे such that B is equal to A plus one. Question में क्या गिवन था हमको, A, A comma B R को बिलोंग कर रहा है और सच that condition ये है कि B is equal to A plus one है, है ना। कंडीशन पे ध्यान रखना आपको, B is equal to A plus one हमको गिवन है, है ना। तो इसमें हमको करना क्या है, हमने इफ तो लिख दिया, अब इसको रिफ्लेक्सिव के लिए हमको क्या करना है, उसका रूल, रूल याद रखना है। रूल क्या, रूल क्या कहता है रिफ्लेक्सिव का कि ए कॉमा बी अगर आर को बिलोंग कर रहा है तो ए कॉमा ए भी आर को बिलोंग करना चाहिए। ए कॉमा बी के आगे आ जाएगा ए कॉमा ए, बस इतना याद रखना। ए कॉमा बी है तो उसको आपको लिख देना है रिफ्लेक्सिव में ए कॉमा ए, सिंपल। तो यहाँ पे हम लिख देंगे देयरफॉर या फिर देन आप करके लिख सकते हो A comma A must belongs to, या फिर डायरेक्ट लिख सकते हो A comma A belongs to R. अब यहाँ पे कंडीशन में क्या है, कंडीशन में दिया, दिया था ए कॉमा बी आर को बिलोंग कर रहा है, कब, जब B is equal to A plus one है, कंडीशन हमको दी थी, तो B is equal to A plus one, यहाँ पे क्या है बी है और ए बी में ये B is equal to A plus one ये कंडीशन आएगी। और यहाँ पे हमने क्या है रिफ्लेक्सिव का रूल लगाया हुआ है, तो ए कॉमा ए आर को बिलोंग करेगा और यहाँ पे बी के आगे आ जाएगा A, A is equal to A plus one, है ना। क्या बताया मैंने आपको, ए कॉमा बी आर को बिलोंग कर रहे हैं और B is equal to A plus one हम लिख सकते हैं क्योंकि कंडीशन है। और हमको रिफ्लेक्सिव बताना है तो रिफ्लेक्सिव का रूल कहता है A comma A belongs to R, है ना। एक सी वैल्यू आप उसमें रखो तो वो बिलोंग करना चाहिए आर को, such that A is equal to A plus one, B के आगे आ जाएगा क्या ए, बी के आगे ए आ जाएगा। अब इस ए में हमको करना क्या है, वैल्यू पुट करनी है ना। मैंने आपको बताया था कि कंडीशन रखने के बाद हमको उसमें वैल्यू पुट करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे हम सपोज वैल्यू पुट करते हैं, इसको अभी हटाओ, इसको हमने रख दिया, अभी हम यहाँ पे वैल्यू पुट करते हैं। जैसे ए हमारे पास क्या है, मैंने आपको बोला वन ले लेते हैं, वन इज इक्वल टू ए की जगह आएगा क्या वन प्लस वन। इसको हम और सॉल्व करेंगे तो हमको क्या मिलेगा one is equal to two. मतलब कि हमने क्या किया, कंडीशन में हमको जो दिया था रिफ्लेक्सिव का, हमने सबसे पहले क्या किया, रूल लगाया रिफ्लेक्सिव का, A comma A belongs to R किया, A is equal to A plus one लिखा, है ना, अकॉर्डिंग टू कंडीशन जैसे हमको बोला गया था। और ए में हमने क्या किया, वन की वैल्यू पुट करी, ए हमने वन वैल्यू पुट किया तो वन इज इक्वल टू हमको टू मिल गया, जो कि फॉल्स है, है ना, कंडीशन गलत हुई यहाँ पे, one is equal to two नहीं होता है, है ना, ये बात का खास ध्यान रखना। हमने क्या किया, वैल्यू पुट करी रिफ्लेक्सिव के लिए कि ए को हम वन अज्यूम कर लेते हैं तो one is equal to two आया, that means ये क्या है, कंडीशन गलत हो गई, कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई। अगर one is equal to one आता तो हम कह सकते थे कि ए कॉमा ए आर को बिलोंग कर रहा है और one is equal to one है, that means ये रिफ्लेक्सिव Relation है। बट कंडीशन क्या हुई यहाँ पे, गलत हो गई, one is not equal to two, तो यहाँ पे वन इक्वल टू के नहीं है, जिसका मतलब कि ये जो हमने अभी तक सॉल्व किया है, हमने रूल लगाया था रिफ्लेक्सिव का, A comma A belongs to R कराया था और A is equal to A plus one put किया था और ए की वैल्यू मैंने वन आपको बताया, one is not equal to two का मतलब है वन इक्वल टू के नहीं है, तो हम इसको बोलेंगे कि क्या है, ये रिफ्लेक्सिव Relation नहीं है।
अगर वन इक्वल टू वन आता तो हम उसको बोलते हैं कि रिफ्लेक्सिव है, बट यहाँ पे हुआ क्या कि one is equal to two आ गया, मतलब ये कंडीशन गलत हो गई। तो हम यहाँ लिख सकते हैं विच इज़ नॉट पॉसिबल, है ना। आप यहाँ पे लिख सकते हो which is, which is not possible, ठीक है, यहाँ पे लिख सकते हो वन इक्वल टू टू नहीं होता, इसका मतलब ये जो हम रिफ्लेक्सिव प्रूव कर रहे थे तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं है। तो आप लिख सकते हो therefore R is not reflexive, R is not reflexive. बस सिंपल सी कहानी है। एक बार रिकैप, ये रिफ्लेक्सिव था, अब मैं आपको बताऊँ सिमेट्रिक है या नहीं है और ट्रांजिटिव है या नहीं है, चेक करेंगे। तो पहले, पहले आपको मैं हल्का सा समझा देता हूँ हमने क्या किया रिफ्लेक्सिव के लिए। सबसे पहले गिवन आप लिखो, है ना, a comma b belongs to R या आर इक्वल टू ए बी, है ना, ए कॉमा बी, और यहाँ पे जो कंडीशन आपको गिवन रहेगी वो आपको लिखना है। तो such that b is equal to a plus one हमने लिख दिया, a comma a belongs to R कराया और such that a is equal to a plus one हमने लिख दिया, one is equal to one plus one, है ना, यहाँ पे ए की वैल्यू हमने क्या करी, वन पुट करी, और ए भी था तो इसलिए यहाँ पे b is equal to a plus one था। हमने यहाँ पे क्या किया, a comma a belongs to R कराया तो a is equal to a plus one हमको मिलेगा, जिससे हमने वैल्यू पुट करी वन की, तो वन इक्वल टू टू आ जाओ इक्वल नहीं होता, इसका मतलब कंडीशन गलत हो गई, आंसर गलत आया। मतलब यहाँ पे जो अ-, अगर वन इक्वल टू वन आता तो हम कहते हैं कि ये रिफ्लेक्सिव रिलेशन है, है ना। यहाँ पे क्या कंडीशन फेल हो गई, वन इज इक्वल टू टू आया जो कि गलत है पूरी तरीके से, विच इज नॉट पॉसिबल हमने लिख दिया, that means R is not reflexive. समझ में आ गया होगा अच्छे से। तो इतना पहले पॉज करके नोट करो, फिर हम बढ़ते हैं सिमेट्रिक की तरफ। ठीक है, तो आई होप कि आपने वो पॉज करके नोट कर लिया होगा। अब हम बढ़ते हैं सिमेट्रिक रिलेशन की तरफ। तो यहाँ पे मैंने बस सेम कहानी आपको सबसे पहले गिवन लिखना है क्या कि if a comma b belongs to R such that b is equal to a plus one, है ना, b is equal to a plus one सिर्फ हमको इस क्वेश्चन में दी है, किसी में आपको ए लेस देन बी बोला जा सकता है, बी लेस देन ए बोला जा सकता है। तो ए को आपको वन रखना है, बी को आपको टू रखना है, जिससे आपका क्वेश्चन क्या होगा, ईजिली सॉल्व हो सकता है, है ना। और कंडीशन में, कंडीशन भी हमको ध्यान रखना होता है, उसमें हमको ए और बी की वैल्यू पुट करनी पड़ती है, तब हमको पता चलता है कि वो रिलेशन है या नहीं है, या रिफ्लेक्सिव है या नहीं है, या ट्रांजिटिव है या नहीं है। तो सिमेट्रिक के लिए हम क्या करेंगे, if a comma b belongs to R लिख देंगे, such that b is equal to a plus one लिख देंगे। और यहाँ पे सिमेट्रिक का रूल क्या कहता है कि इफ ए कॉमा बी अगर आर को बिलोंग कर रहा है तो सिमेट्रिक का रूल ये कहता है कि बी कॉमा ए भी आर को बिलोंग करना चाहिए, मतलब ए की आगे बी आया, ए की आगे बी आएगा और बी की आगे ए आएगा। सिंपल हम यहाँ पे लिख देंगे देयरफॉर कि भाई b comma a belongs to R such that, अब यहाँ पे हमने क्या किया, इंटरचेंज कर दी वैल्यू, ए की जगह बी आ गया, बी की जगह ए आ गया, है ना, बी की जगह ए आ गया और ए की जगह बी आ गया। सिंपल सिंपल तरीका था सच दैट। अब जैसे हमने यहाँ पे a comma b belongs to R लिखा है और b is equal to a plus one है, तो हमने क्या किया, यहाँ पे वैल्यू इंटरचेंज करी है, ए की जगह बी आया है और बी की जगह ए आया है। इसी तरीके से जो हमारे पास कंडीशन है इसमें भी हम वैल्यू चेंज कर देंगे, बी की जगह ए को लिख देंगे और ए की जगह बी को लिख देंगे।
है ना। यहाँ तक आपको कहानी अच्छे समझ में आ गई। मैंने आपको बोला सिमेट्रिक का रूल हम यहाँ पे लगाएंगे। सिमेट्रिक का सिमेट्रिक का रूल ये कहता है कि ए कॉमा बी अगर आर को बिलोंग कर रहा है तो बी कॉमा ए आर को बिलोंग करना चाहिए। बी कॉमा ए मतलब क्या, उसका इंटरचेंज कर दो, अपोजिट कर दो, उसकी वैल्यू चेंज कर दो, है ना, रिप्लेस कर दो। B comma A belongs to R कर देंगे। और कंडीशन क्या थी, B is equal to A plus one. तो यहाँ पे बी की जगह ए आ जाएगा और ए की जगह बी आ जाएगा। तो उसके हम क्या करेंगे, सॉल्व कर लेंगे। तो मैंने आपको बताया था कि कंडीशन लिखते समय आप ए और बी की वैल्यू ज़रूर लिखो, जिससे पता चल जाएगा कि वो रिफ्लेक्सिव है या नहीं है, सिमेट्रिक है या नहीं है, या ट्रांजिटिव है या नहीं है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं A is equal to one, B is equal, ना, मैंने आपको बोलता ए को वन ले लो आप और बी को टू एज्यूम कर लो। बी को टू एज्यूम कर लेते हैं यहाँ पे हम, तो टू टू प्लस वन, तो यहाँ पे क्या आएगा one is equal to three. यहाँ पे देखो फिर आपने आंसर गलत, यहाँ पे कंडीशन फिर गलत हो गई, वन इज इक्वल टू थ्री आ गया। वन इज इक्वल टू थ्री मतलब क्या है, ये कहानी भी गलत हुई भाई साहब, है ना। वन इक्वल टू थ्री नहीं हो सकता, इसका मतलब ये कंडीशन भी यहाँ पे गलत होती है। अगर यहाँ पे वन इक्वल टू वन आया होता, फॉर एग्जाम्पल अगर हम यहाँ पे सॉल्व करते तो हम, अगर हमारा आंसर वन इक्वल टू वन आया होता तो हम उसको कहते ये सिमेट्रिक Relation है क्योंकि इसकी कंडीशन सेटिस्फाई है, L H S R H S equal आया है। बट यहाँ पे कहानी क्या हुई है, हमने लिख तो दिया B comma A belongs to R, but condition में हमने क्या किया, वैल्यू पुट करी वन और टू ए बी की, तो इससे क्या हुआ कि हमारा आंसर गलत आ गया, L H S R H S equal नहीं आया। दैट मीन्स ये हमारा ए, क्या बोलते हैं, सिमेट्रिक Relation नहीं है। तो आप यहाँ पे सिंपली लिख सकते हो कि भाई which is not possible, which is not possible, हाँ तो लिख सकते हैं therefore R is not symmetric relation, R is not symmetric, बस इतना आप लिख देना या फिर उसके आगे और Relation जोड़ दो। तो इस तरीके से हमने क्या चेक करके बताया कि रिफ्लेक्सिव है या नहीं है। पहले मैंने आपको बताया रिफ्लेक्सिव है या नहीं है, तो रिफ्लेक्सिव था नहीं था ना, रिफ्लेक्सिव नहीं था। और यहाँ पे हमने चेक किया सिमेट्रिक के लिए, तो सिमेट्रिक भी ये नहीं है Relation। अब हम चेक करेंगे ट्रांजिटिव के लिए, तो बट पहले आप इतना पॉज करके नोट कर लो। आई होप कि आपको अच्छे समझ में आ रहा हो जो भी मैं सब सिखा रहा हूँ, तो इतना पॉज करके नोट कर लीजिए। ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं, वो अब हम प्रूव करेंगे क्या ट्रांजिटिव Relation। मैंने आपकी आपको बताया रिफ्लेक्सिव मैंने बताया, सिमेट्रिक मैंने बताया कि वो रिफ्लेक्सिव भी नहीं है, सिमेट्रिक भी नहीं है Relation। अब हम चेक करेंगे कि ट्रांजिटिव है या नहीं है। तो सबसे पहले जो ट्रांजिटिव का रूल ये कहता है कि अगर relation A comma B R, A comma B अगर आर को बिलोंग कर रहा है, मान लो कोई भी नंबर्स हैं ए वन कॉमा टू है ना, ए बी ए कॉमा बी है, अगर वो आर को बिलोंग कर रहा है, और यहाँ पे ट्रांजिटिव में एक चीज़ और ऐड हो जाती है बी कॉमा सी, है ना। ए कॉमा बी तो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन में है कि भाई रिफ्लेक्सिव में सिमेट्रिक में ए कॉमा बी से स्टार्ट होगी, if if A A comma B this then symmetric का रूल या फिर रिफ्लेक्सिव का रूल। तो ट्रांजिटिव में क्या है, एक चीज़ और ऐड हो जाती है, A comma B belongs to R and B comma C belongs to R. तो इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, बी कॉमा सी।
है ना। बी कॉमा सी को आपको याद रखना है, ए कॉमा बी तो आपको याद हो जाएगा जैसे जैसे प्रैक्टिस करोगे, ए कॉमा बी आर को बिलोंग कर रहा है। और इसमें ट्रांजिटिव में एक बात आप याद रखो, बी कॉमा सी आर को बिलोंग करता है, B comma C belongs to R. तो इस ट्रांजिटिव का रूल ये कहता है कि अगर ए कॉमा बी आर को बिलोंग कर रहा है और बी कॉमा सी भी आर को बिलोंग कर रहा है तो ए कॉमा सी आर को बिलोंग करना चाहिए। ए कॉमा सी, है ना, पहले क्या बोला मैंने, ए कॉमा बी आर को बिलोंग कर रहा है, फिर मैंने बोला बी कॉमा सी आर को बिलोंग कर रहा है, then A comma C R को बिलोंग करना चाहिए। ये रूल होता है किसका, ट्रांजिटिव का। तो ट्रांजिटिव में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा लिख दिया हूँ, if A comma B belongs to R, वही जो क्वेश्चन हमको गिवन था, such that B is equal to A plus one, हमने एज इट इज लिख दिया, and B comma C belongs to R, ये आपको याद रखना पड़ेगा ना। ट्रांजिटिव का रूल होता है कि बी कॉमा सी भी आर को बिलोंग करना चाहिए, तो बी कॉमा सी आर को हमने बिलोंग करा दिया। और मैंने आपको ये भी बताया है कि ए को आप वन एज्यूम कर लो, बी को टू एज्यूम कर लो, थ्री को सी, सी को थ्री एज्यूम कर लो, ठीक है। तो इससे क्या होगा, क्वेश्चन को सॉल्व करने में आसानी हो जाएगी। तो बी कॉमा सी मैंने यहाँ पे आर बिलोंग करा दिया। अब आप सोच रहे हो कि ये मैंने क्या लिख दिया, तो बेसिकली क्या है, ए कॉमा बी जब आर को बिलोंग हुआ तो जो कंडीशन थी B equal to A plus one थी, और यहाँ पे मैंने B comma C belongs to R कर दिया, मतलब कि जो कंडीशन है ए और बी यहाँ पे जो लिखे हुए हैं इनकी वैल्यू रिप्लेस करनी है आपको। यहाँ पे ए कॉमा बी की जगह क्या आ जाएगा, बी कॉमा सी। तो यहाँ पे कंडीशन में B equal to A plus one की आ जाएगा क्या, C is equal to B plus one. तो यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया, C is equal to B plus one, है ना। यहाँ पे क्लियर हो गई कहानी। अब यहाँ पे लिख देंगे देन, रूल क्या कहता है, ए कॉमा बी आर को बिलोंग कर गया, बी कॉमा सी आर को बिलोंग कर गया, देन ए कॉमा सी भी आर को बिलोंग करना चाहिए। और कंडीशन पे भी हमको वैल्यू, कंडीशन पे भी हमको भी ध्यान रखना है, है ना। अगर आप यहाँ पे मान लो, जैसे मैंने बोला था कि आप कंडीशन पे वैल्यू वन टू थ्री रखो, अगर आप यहाँ पे बी को टू रखोगे, ए को वन रखोगे तब भी इक्वल चीज़ आएंगी, सी को आप थ्री रखोगे, बी को आप टू रखोगे तब भी इक्वल चीज़ आएंगी। अब यहाँ पे ट्रैप क्या है, अब हम लिखेंगे then A comma C belongs to R, A comma C हमने बिलोंग कर दिया किसको, आर को, A comma B belong R belongs to R, B comma C belongs to R, then हम बोल सकते हैं ए कॉमा सी भी आर को बिलोंग करेगा। बट कंडीशन अब आपको याद रखनी है, यहाँ पे कंडीशन क्या है, B equal to A plus one, तो यहाँ पे क्या है ए कॉमा बी, यहाँ पे क्या आ चुका है ए कॉमा सी, तो यहाँ पे हम लिख देंगे C is equal to A plus one. इसमें आप बी की जगह क्या रख दो, सी रख दो, और ए की जगह ए एज इट इज आ जाएगा। तो यहाँ पे जैसे C is equal to A plus one है, तो हम सी को मान लो थ्री एज्यूम करते हैं, ए को हम वन एज्यूम, वन एज्यूम करते हैं, तो वन प्लस वन, तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या आ गया, थ्री इक्वल टू टू। तो अगेन आप देख सकते हैं कि हमने कंडीशन में क्या रखा, सी को थ्री रखा, ए को वन रखा, है ना। मैंने आपको बताया कि नंबर आप कंडीशन में नंबर रख सकते हो, equal A equal to one, B equal to two, C equal to three. तो यहाँ पे मैंने सी इक्वल टू थ्री रखा, ए इक्वल टू वन रखा, तो थ्री इक्वल टू टू आ गया, जो कि पॉसिबल ही नहीं है। दैट मीन्स क्या हो गया, L H S R H S equal नहीं हुआ, है ना, L H S is not equal to R H S, that means क्या कंडीशन गलत, पॉसिबल, तो हम बोल सकते हैं कि क्या है, पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब क्या है, ये ट्रांजिटिव रिलेशन नहीं है। एक बार और अच्छे से समझते हैं हम। सबसे पहले मैंने आपको बोला ए कॉमा बी हम बिलोंग करेंगे आर को, और कंडीशन क्या थी, B is equal to A plus one, है ना। और ट्रांजिटिव में एक चीज़ और ऐड हो जाती है बी कॉमा सी, ये बी कॉमा सी आपको याद रखना है, B comma C belongs to R, है ना, ये सच दैट, और ये वैल्यू आप रिप्लेस कर लोगे तो C is equal to B plus one, B की जगह सी आ गया, ए की जगह बी आ गया, बी प्लस वन। इस तरीके से ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगी। अगर आप इसमें ए बी की वैल्यू रखोगे या फिर सी ए बी सी की वैल्यू रखोगे तो वन वन इक्वल टू वन आएगा या टू इक्वल टू टू आएगा। बट यहाँ पे क्या हुआ, ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई, ए कॉमा सी बिलोंग्स टू हमने आर करा दिया, जो ट्रांजिटिव का रिलेशन, ट्रांजिटिव का रूल कहता है कि भाई ए कॉमा सी आप बिलोंग कराओ आर को, और जो कंडीशन क्या थी, कंडीशन हमारी थी B equal to A plus one, तो हमने इसको रख दिया C equal to A plus one, C पे हमने रख दिया थ्री, ए पे रख दिया हमने वन, है ना, वैल्यू अज्यूम कर सकते हैं, तो थ्री इक्वल टू टू आया, जो कि क्या कहानी पूरी तरह से गलत, फॉल्स हो गए। L H S equal to R H S नहीं आया, दैट मीन्स पॉसिबल नहीं है। Three equal to two, that means ये जो हमने प्रूव किया है ये पॉसिबल नहीं है, दैट मीन्स रिलेशन ट्रांजिटिव नहीं है। ये आपको अच्छे से समझ में आ गया। तो हम यहाँ पे लिख देंगे which is, which is not possible, therefore R is not transitive. तो आर क्या हमारा ट्रांजिटिव नहीं होगा, बस आपको इतनी चीज़ याद रखनी है। तो हमने क्या प्रूव किया, पूरा क्वेश्चन खत्म हो चुका है। हमें क्वेश्चन बताना था, चेक करना था कि भाई रिफ्लेक्सिव है या नहीं है, सिमेट्रिक है या नहीं है, ट्रांजिटिव है या नहीं है। तो हम क्वेश्चन तीनों चीज़ों को सॉल्व करने के बाद हमको ये रिजल्ट मिला है, कंक्लूजन ये ड्रॉ हुआ है कि रिलेशन सिमेट्रिक भी नहीं है, है ना। सबसे पहले हमने रिफ्लेक्सिव देखा था, रिफ्लेक्सिव भी नहीं था, फिर हमने सिमेट्रिक देखा था, सिमेट्रिक भी नहीं था रिलेशन, और थर्ड मैंने हमने ट्रांजिटिव देखा, ट्रांजिटिव भी नहीं देखा। तो हमने क्या किया, एक बार थोड़ा सा आपको फिर से हिंट देता हूँ। सबसे पहले हमने क्या लिखा, हर क्वेश्चन में हम गिवन लिखते गए, उस गिवन लिखने के बाद हमने क्या किया, रूल लगाते गए, है ना, कि ए रिफ्लेक्सिव है तो ए कॉमा ए होगा, अगर ए कॉमा बी आर को बिलोंग कर रहा है तो रिफ्लेक्सिव में ए कॉमा ए हो जाएगा, और अगर सिमेट्रिक है तो बी कॉमा ए हो जाएगा, और अगर ट्रांजिटिव है तो ए कॉमा बी होगा, बिलोंग करेगा आर को, और बी कॉमा सी आर को बिलोंग करेगा, then A comma C R को बिलोंग करेगा। और सब में हमने क्या किया, कंडीशन हमको गिवन रही, उस कंडीशन पे हम क्या करते गए, वर्क करते गए। उस कंडीशन में हम वन रखते गए, टू रखते गए, थ्री रखते गए, है ना, one two three A B C के हिसाब से। और उसमें हमारा क्या हो रहा था, अगर L H S R H S equal आता है तो हम बोल सकते हैं कि वो रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है, ट्रांजिटिव है। बट अगर L H S equal to R H S नहीं आता तो हम उसको बोलेंगे कि रिफ्लेक्सिव भी नहीं है, सिमेट्रिक भी नहीं है और ट्रांजिटिव भी नहीं है। तो इस तरीके से आप पढ़ते हो तो आपसे रिलेशन अच्छे से बन जाएगा। और अगर मान लो अगर हमारा रिफ्लेक्सिव भी होता, सिमेट्रिक भी होता और ट्रांजिटिव भी होता, तो हम उसको कहते हैं इक्विवेलेंस रिलेशन, है ना। अगर क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है इक्विवेलेंस रिलेशन आप प्रूव करके बताओ, दैट मीन्स आपको पहले क्या निकालना है, रिफ्लेक्सिव आपको निकालना है। यही रूल का आपको इस्तेमाल करना है, हर क्वेश्चन में यही रूल अप्लाई करना है आपको, रिफ्लेक्सिव का रूल लगाना है, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव। अगर रिलेशन तीनों चीज़ सेटिस्फाई कर रहा है, मतलब रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी, ट्रांजिटिव भी है, तब हम उसको कहेंगे वो रिलेशन क्या है, इक्विवेलेंस रिलेशन है। समझ में आ गया अच्छे से? आई होप कि मैंने अच्छे से आपको सब कुछ पढ़ाया हूँ, समाज समझा दिया हूँ, है ना। नेक्स्ट वीडियो हम अब बन, मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको मैं फंक्शंस के बारे में बताऊंगा, फंक्शन का एक क्वेश्चन टच करेंगे और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को हम टच करेंगे। तो ये रिलेशन का वीडियो था, फंक्शन में हम इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के मैं आपको क्वेश्चन प्रोवाइड कराऊंगा और फंक्शन के तो इसी वीडियो में मिल गए आपको, है ना। तो बस पढ़ाई करते रहो, जितना आपने अच्छा से समझा इसको पॉज करो, नोट करो, और क्वेश्चन जो आपको दे रहा हूँ पीडीएफ के फॉर्म में उसको आप प्रैक्टिस करो, तो हर हालत में अच्छे नंबर आएंगे ही आएंगे, ठीक है। All the very best, thank you so much and bye.